Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों आज हम लोग पढ़ेंगे Class-12th Biology के प्रीवियस ईयर Board exam में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि हमारे आने वाले Board exam 2024 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इस लेक्चर में हम सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे और ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार-बार आपके Class-12th Board exam में पूछे गए हैं, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा, जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो चलिए हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है बच्चों, what is amniocentesis and how it is misuse. बच्चों एमनियोसेंटेसिस होता क्या है, ठीक है। तो एमनियोसेंटेसिस एक टेस्ट होता है। इसमें क्या होता है कि एमनियोसेंटेसिस में इसमें जो फीटस होता है, यानी जो माँ के पेट में बच्चा पल रहा होता है, एक इंजेक्शन की हेल्प से हम क्या करते हैं, उस फीटस के पास का जो लिक्विड होता है, एमनियोटिक फ्लूइड जिसे बोलते हैं, यानी जिस एमनियोटिक फ्लूइड में फीटस यानी बच्चा तैरता है, उस एमनियोटिक फ्लूइड को इंजेक्शन के थ्रू बाहर निकाल लेते हैं और उसके थ्रू हम क्या करते हैं कि फिर उसका टेस्ट करके हम देखते हैं कि क्या, अ, जो बच्चे का डेवलपमेंट है वो प्रॉपर वे में हो रहा है, अच्छे तरीके से हो रहा है, उसके सारे ऑर्गन्स अच्छे तरीके से बने हैं। इन सभी चीज़ों के लिए एमनियोसेंटेसिस टेस्ट किया जाता है। लेकिन इन, अ, इस समय क्या हो रहा है कि एमनियोसेंटेसिस का फिर लोगों ने मिसयूज़ किया। एमनियोसेंटेसिस के थ्रू लड़-, अ, अब लोग क्या करने लगे कि, अ, जैसे कोई, अ, डेवलपिंग बेबी है, उसका, अ, सेक्स पता चल जाता है कि लड़का है या लड़की, और उसका फिर मिसयूज़ होने लगा, तो जिसको बाद में फिर बैन कर दिया गया। तो चलिए हम पढ़ते हैं एमनियोसेंटेसिस। तो बच्चों amniocentesis is a prenatal diagnostic test based on chromosomal pattern of cells, ठीक है। तो ये एक प्री नेटल डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है जो कि क्या होता है, chromosomal pattern of cell in the amniotic fluid, ठीक है। वही एमनियोटिक फ्लूइड जो बाहर निकाला जाता है, उसी के क्रोमोसोमल सेल्स के बेस पे हम लोग क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं in the amniotic fluid that surrounds the developing foetus. अच्छा, ये जैसे मान लो कि ये कोई फीटस है बच्चे का, और उस फीटस के चारों ओर ये एक लेयर होती है ना, यहीं पर होता है एमनियोटिक फ्लूइड, ठीक है। और इसी एमनियोटिक फ्लूइड की जो सेल्स होती हैं, उन सेल्स को इंजेक्शन के थ्रू क्या कर लेते हैं, बाहर की ओर निकाल लेते हैं, फिर इनका टेस्ट किया जाता है, ठीक है। इन the worm, worm का मतलब जो कोख होती है हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। Statutory ban on amniocentesis is due to its misuse to detect the sex of preborn child that leads to female फोर्टिसाइड, ठीक है। तो इसको इसलिए बैन कर दिया गया है क्योंकि इसका मिसयूज बहुत हो रहा था बच्चों, है ना भाई। इससे क्या कर रहे थे लोग, सेक्स डिटेक्ट कर रहे थे, डिटेक्ट कर लेते थे। अब लड़की है तो बहुत लोग लड़की, बहुत लोगों की पुरानी सोच, तो वो लड़की को लेकर के, है ना, या लड़का है तो इसमें सेक्स डिटेक्ट करके लोग वहीं पे एबॉर्शन वगैरह करवा देते थे, तो इसलिए इसको थोड़ा सा बैन कर दिया गया है। तो समझ गए होंगे कि, अ, एमनियोसेंटेसिस है क्या और इसका मिसयूज़ कैसे होता है। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऊपर वाला भी आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, है ना। What do you oral pills contain, how do they act as effective contraceptives, ठीक है। चलो ओरल पिल्स क्या होती हैं और इफेक्टिव कंट्रासेप्टिव पिल्स होती हैं, ये अपना इफेक्ट कैसे दिखाती हैं, क्या होती हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों ओरल कंट्रासेप्टिव या फिर हम बात करेंगे pills are either progesterones और प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन कॉम्बिनेशन। देखो जितनी भी कंट्रासेप्टिव पिल्स होती हैं वो या तो प्रोजेस्ट्रॉन से मिलकर बनी होंगी, है ना, प्रोजेस्टोजीन्स, सॉरी प्रोजेस्टोजीन्स होंगी, या फिर प्रोजेस्टोजीन या एस्ट्रोजन के कॉम्बिनेशन से मिलने वाली ये जितनी भी हमारी, चाहे वो, अ, जो जितनी भी कंट्रासेप्टिव, अ, पिल्स हों वो सभी इन्हीं से मिलकर बनी होती। किससे? प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्टोजन और एस्ट्रोजन के कॉम्बिनेशन से बनती हैं। ये बेसिकली क्या करती हैं, इनका फंक्शन देख लेते हैं होता क्या है। तो इनहिबिटिंग ओवुलेशन, ये ओवुलेशन को इनहिबिटेट कर देती हैं, यानी ओवुलेशन नहीं होने देती हैं। दूसरा इनहिम-, इनहिबिटिंग इम्प्लांटेशन, यानी अगर जाइगोट बन गया सेक्सुअल रिलेशन के टाइम में, फर्टिलाइजेशन हो गया, तो ये ओवरी में क्या होता है कि जो, अ, प्लांटेशन होता है उस प्लांटेशन को ये नहीं होने देती हैं, तो इन प्लांटेशन को इनहिबिटेट कर देती हैं। Altering a quality of cervical mucus to prevent stop entry of sperm. और इन पिल्स को लेने से क्या होता है कि जो सर्विकल म्यूकस होता है वो कंटिन्यूअस वहाँ से सर्विकल म्यूकस निकलता है, वो म्यूकस क्या करता है कि जो स्पर्म की, अ, एंट्री होती है उसको बैन कर देता है। तो इस तरीके से कंट्रासेप्टिव पिल्स जो होती हैं या ओरल पिल्स होती हैं वर्क करती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, अ, थर्ड की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हमारा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम मोस्ट इंपॉर्टेंट में रखेंगे, ठीक है। देखो इसमें बताया गया why is copper T considered a good contraceptive device to space children. यहाँ पे ये बताया गया है कि, अ, बच्चों के बीच में स्पेस अंतर रखने के लिए जो कॉपर टी है वो कंसीडर गुड कंट्रासेप्टिव डिवाइस, एक अच्छी कंट्रासेप्टिव डिवाइस मानी जाती है। तो चलिए देखते हैं क्यों और ये कॉपर टी वर्क कैसे करती है। तो बच्चों बात करेंगे copper T is an IUD inserted by expert, ठीक है। तो कॉपर टी एक आईयूडी है जो कि एक एक्सपर्ट के थ्रू क्या हो जाती है, इंसर्ट की जाती है फीमेल की बॉडी में। Which functions by the releasing copper ion which reduce sperm motility, ठीक है। अब देखो ये कॉपर टी जो लगाई जाती है ये क्या करते हैं कि अंदर से कॉपर आयन रिलीज करते हैं, और ये कॉपर आयन क्या करते हैं कि जो स्पर्म की मोटिलिटी होती है उस मोटिलिटी को क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं, धीरे धीरे उसकी मोटिलिटी की, अ, उसकी जो मोटिलिटी होगी उसको कम कर देंगे, यानी वो, अ, जो जिस स्पीड में जाना चाहिए उसकी स्पीड धीरे धीरे ये कम कर देते हैं। And fertilizing, fertilizing capacity of sperm, और जो स्पर्म की फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी होती है उसको भी ये बहुत ही ज़्यादा कम कर देते हैं, ठीक। आगे देख लेते हैं, it also increase phagocytosis of sperm with the uterus by female. और ये क्या करते हैं कि अंदर फैगोसाइटिस का वर्क करते हैं, मतलब जो स्पर्म यूट्रस की ओर जाता है इसको ये डिस्ट्रॉय करने का काम करते हैं, एक फैगोसाइट करने, फैगोसाइट के तरीके से वर्क करते हैं, यानी ये आगे स्पर्म को जाने ही नहीं देते हैं, ठीक है। तो कॉपर टी का फंक्शन क्या होता है कि एक तो ये कॉपर आयन रिलीज करता है जो स्पर्म की मोर्टेलिटी को धीरे धीरे बिल्कुल कम कर देता है। कम करने के बाद में फिर इसको अगर स्पर्म यूट्रस की ओर जाता है तो यूट्रस में ये एज अ फैगोसाइट वर्क करते हैं, ये वहाँ पर इसको स्पर्म को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिससे फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस नहीं हो पाती। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बात करते हैं, तो ये भी हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, uh, where are fimbriae present in human female reproductive system. अच्छा, फिम्ब्री ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में होती कहाँ पे है, कहाँ पे प्रेजेंट होती, तो बात करेंगे बच्चों, fimbriae are present in funnel shaped edges of fallopian tube in female reproductive system. तो देखो फनल से फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की अगर हम बात करते हैं तो कुछ इस तरीके से देखा होगा आपने, है ना, यहाँ पर इस तरीके से ये फिम्ब्री होती है, है ना। तो ये फिम्ब्री लाइक स्ट्रक्चर जो होता है फैलोपियन ट्यूब का ही पार्ट होता है या फैलोपियन ट्यूब में पाई जाती है, और ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पाई जाती है। They help in collection of ovum. अब ये हेल्प क्या करती है, तो ये ओवम के कलेक्शन में हेल्प करती है फिम्ब्री, ठीक है। इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट में रखेंगे, है ना। तो ये जितने भी क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे हैं ये सारे बहुत बार, अच्छा ये ऐसे क्वेश्चन नहीं है कि कुछ भी बुक से ले लिया, ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं जो कि बार बार रिपीट हुए हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर है और आने वाले बोर्ड एग्जाम्स के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे क्वेश्चन आता है कि where are Leydig cells present and what their role in the reproduction, ठीक है। अच्छा, लीडिंग सेल्स क्या होती हैं, तो लीडिंग सेल्स होती क्या है और इनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम में फंक्शन क्या होता है, तो बात करते हैं location of Leydig cells in Interstitial space between seminiferous tubule, ठीक है, जो interstitial, interstitial space between seminiferous tubule, जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, जैसे देखो यहाँ पर क्या होगा कि जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होंगी टेस्टिस के अंदर, सपोज करो यहाँ पर ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल और इनके स्पेस, ये जो यहाँ पर ये जो स्पेस आपको देखने को मिलेगा, ये जो स्पेस है आपका, इस स्पेस के बीच में जो, अ, पाई जाएंगी वो हमारी लीडिंग सेल होती हैं। और लीडिंग सेल का अगर हम फंक्शन की बात करते हैं तो function of Leydig cell to secrete hormone. अब ये फंक्शन क्या करती हैं, तो बेसिकली ये पाई कहाँ जाती हैं, तो ये टेस्टिस में पाई जाती हैं, है ना। और टेस्टिस में ये क्या करती हैं कि ये हार्मोन्स के सेक्रीजन में हेल्प करती हैं। जैसे मेल्स की बात करते हैं तो मेल्स में टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन्स निकलता है वो इन्हीं के हेल्प के द्वारा या इन्हीं लीडिंग सेल्स की वजह से ही निकलता है, ठीक है। तो ये कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट में इसको रखेंगे, ठीक है। तो लीडिंग सेल्स कहाँ पाई जाती है, टेस्टिस में पाई जाती हैं। ये हार्मोन्स के सेक्रीजन में हेल्प करती हैं, और कौन सा हार्मोन्स, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। तो I think सबको समझ में आया होगा। सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, प्रीवियस ईयर, अ, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं और आने वाले बोर्ड एग्जाम्स के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इन सभी क्वेश्चन को आप कॉपी पेन लेकर के नोट कर लीजिएगा, है ना, और उसके बाद में आप इनका रिवीजन करिएगा, ओके। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you for this class. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।